हेलो दोस्तों, मैं हूँ प्रियंका। एक बार फिर से मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे आलू के झटपट बनने वाले बहुत ही शानदार पकोड़े। सबसे पहले हम अपने पकोड़ों के लिए पिट्ठी तैयार करेंगे। उसके लिए हम कोई भी कढ़ाई या पैन लेंगे और उसमें दो चम्मच कुकिंग ऑयल डालेंगे। गैस की फ्लेम को रखेंगे मीडियम और इसमें दरदरा पिसा हुआ धनिया डालेंगे। धनिए को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक रोस्ट कर लेंगे और इसमें फिर हम अपना बारीक कटा हुआ अदरक डालेंगे। अदरक का कच्चापन दूर होने पर हम इसमें दो बारीक कटी हुई हरी मिर्चें डालेंगे और इन्हें अच्छे से चलाएंगे। मिर्च के अच्छे से भुनने के बाद हम इसमें आलू ऐड करेंगे। मैंने पांच medium sized के आलू बॉईल किए हुए लिए थे, जिन्हें हाथों से क्रश कर लिया था और अब इन्हें अच्छे से चलाएंगे। आलूओं को अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें अपने मसाले डालेंगे। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच Garam masala, एक चम्मच नमक या फिर स्वाद अनुसार डालकर अच्छे से एक दो मिनट धीमी फ्लेम पर इन्हें भून लेंगे। जब मसाले आलू में अच्छे तरीके से मिल जाएं तब इसमें हम धनिया पत्ती ऐड करेंगे और अच्छे से चलाएंगे। धनिया पत्ती मिलाने के बाद हम गैस की फ्लेम बंद करेंगे। तीन से चार मिनट के लिए हम अपनी पिट्ठी को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और तब तक हम अपने पकौड़ों के लिए बैटर तैयार करेंगे। मैंने एक कप बेसन लिया है और इसमें एक चौथाई चम्मच नमक ऐड करेंगे। नमक डालने के बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि हमारे बेसन में लम्स ना पड़े। हम अपने बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल इस तरीके की रखेंगे। अब हम थोड़ा-थोड़ा मिक्सचर उठाएंगे और गोल-गोल लड्डू अपने पकौड़ों के लिए बनाकर रख लेंगे। इस तरीके से हम पकौड़ों के लिए अपने सारे लड्डू तैयार कर लेंगे। अब हम अपने पकौड़े तलने के लिए एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में कोई भी कुकिंग ऑयल डालेंगे। तेल गरम करने के बाद हम एक लड्डू उठाएंगे और इसे बेसन में डिप कर कर कढ़ाई में छोड़ेंगे। एक एक कर कर हम अपने सभी लड्डुओं को छोड़ते जाएंगे।
गैस का फ्लेम हम मीडियम टू हाई रखेंगे। हम अपने पकौड़ों को पलट पलट कर चलाते रहेंगे ताकि हमारे पकोड़े सब जगह से अच्छे से सिक जाएं। पकौड़ों को सिकने में लगभग चार से पाँच मिनट का टाइम लगेगा। जब पकोड़े ब्राउन हो जाएं तब पकोड़े सिक कर तैयार हो जाएंगे। पकोड़े हमारे सिक चुके हैं और इन पर कलर भी कितना अच्छा आया है। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। इस तरीके से बहुत ही जल्दी बनने वाले आलू के पकोड़े बनकर तैयार हैं। हम पकौड़ों को मीठी चटनी, ग्रीन चटनी या टमाटो सॉस या खजूर की चटनी किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करें और मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो आप इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।